Hi friends, आज एक ग्लास पानिंग से relationship healing और अपने आपको भी heal करना है हमें ठीक है? हम लोग बहुत कभी-कभी depressed हो जाते हैं life में, कभी-कभी बहुत tension में आ जाते हैं manifestation में लगे हो हैं, अपनी techniques लगा रहे हैं और अभी थोड़ा time लग रहा है आपकी wish fulfill होने में तो बीच-बीच में आप लोग बहुत जादा परिशान होने लग जाते हैं कि क्यों नहीं सबकी wish हो रही है, मेरी क्यों नहीं wish पूरी हो रही है मेरे साथ ही ऐसा क्यों हो रहा है, तो इस पानी में आप सबको पता है इतनी ताकत है कि अगर जलते हुए आख पे भी पानी छड़क दो तो वो भी बुझ जाता है तो ये पानी जब हमारे अंदर energy के रूप में जाएगा तो ये हमें शांत करेगा, as well as हमारी wish को manifest करने में बहुत helpful है आप लोगों ने पहले भी देखा होगा, a glass of water can heal relationship and make your wish come true, right? So, वो ही चीज आज मैं यहाँ पर फिर से बताने जारी हूँ आप लोगों को, a glass of water can heal your relationship and make your work very easily heal और उसके साथ-साथ जो लोग studies में हैं, focus नहीं कर पा रहे हैं, उनके लिए भी बहुत-बहुत-बहुत important है ये a glass of water can heal, okay? Meditations करते हैं, बहुत कुछ करते हैं, उन सब के साथ-साथ, please इस पानी का इस्तमाल जरूर कीजिए, water has a magical effect, बहुत magic है इसमें, simple है, कुछ भी नहीं करना है, आप एक glass पानी लीजिए, उसको थोड़े देर देखिए, हमारी आखों में जो energy होती है, okay? आप किसी चीज़ को continuous एक थोड़े देर तक देखते रहें, देखते रहें, आपको कुछ एक अजीब सी थेचावट महसूस होगी, तो we have all attraction powers in our eyes, हम किसी भी चीज़ को अपनी आखों से attract कर सकते हैं, लेकिन focus लगाना चाहिए, ये निये कि आपका, आप देख तो पानी को लेकिन ध्यान इदर उदर भटक रहा है, सी सारी चीज़ तो हमारी thought पे dependent है, जो भी हम सोच रहे हैं, वो ही हम manifest कर रहे हैं, जैसा आप सोचेंगे, वैसा ही आप उस समय feel करेंगे, अनुभाफ करेंगे, पानी को हाथ में लेते ही, उसकी जो ठंड़क महसूस होती है, एक जो आप relationship है दोनों के बीच में, but still there is not deep नहीं है, उतना प्यार नहीं है, वो लोग भी करेंगे, बाकी सब भी अपनी अपने wishes के लिए, simple है, जब भी आप पानी पीते हो दिन में, जितनी बार पानी पीते हैं, take a glass of water, एक glass में लीजिए, हो सके तो कांच का glass बहुत important है, और सारा दिन उस पानी को पीएं, मतलब जब हम इसमें अपनी energy डाल देते हैं, affirmation के रूप में, जो हमें अपनी wish बोलनी है, वो wish जब हम इसमें बोल देते हैं, फिर उसकी इस पानी की ही power बहुत जादा बढ़ जाती है, यह energized हो जाता है, यही energized water जब हम consume करते हैं, हमारी energy को औ बहुत important है, simple आप एक ग्लास पानी लेंगे, अपने-अपने relationship के लिए, आप present tense में, कोई सी भी wish हो present tense में बोलेंगे, पानी लिया थोड़े देर उसको ध्यान से देखते रहिए, ओके, आप उस पानी में अपनी वो life imagine कीजिए, ठीक है, अभी तक तो सिर्फ affirmation बोला था, अ उस अक्स को imagine कीजिए, वो future देखने की कोशिश कीजिए, जो आपको चाहिए, basically आपकी wish आपको future में चाहिए, कि हाँ, कल मेरे साथ ऐसा हो जाए, ठीक है, कल मुझे ये खुशी मिल जाए, वो खुशी आपने इस पानी में देखना है, तब आपको थोड़ा टाइम लगेग बहुत हापी married life spend कर रहे हैं, बहुत happily married हैं, या फिर आपको job मिल गई है, आप अपनी job enjoy कर रहे हैं, बहुत handsome salary मिल रही है आपको, या फिर आपने exams clear कर लिया है, बहुत अच्छे से, और अभी आपको बहुत flying colors में आपने result manifest कर लिया है, ठीक है, इस तरह से कोई से भी wish, अपने health के लिए भी, कि मैं बहुत healthy हूँ, आपको healthy, fit and fine, slim trim, सब कुछ आप इसमें देखेंगे, as it is, you have to just see in this water, आपको उसी तरह से अपने आपको देखना है, अब देखने में please problem नहीं आनी चाहिए, why? because आपकी wish है, आप वही तो देखना चाहते हैं, वही तो आपके दि आप अपनी wish इसमें बोलेंगे, simple सा, कि मैं present tense में, मैं बहुत खुश हूँ कि मेरा relationship बहुत अच्छा है, मेरी शादी हो गई है, मेरे specific partner से, thank you, thank you, thank you universe, इसी line को तीन बार आप मुह से बोल के भी बोल सकते हैं, whisper कर सकते हैं, मन में भी बोल सकते हैं, intentions इस पानी में डाननी है ठीक है, आपने इस पानी को देखते रहना है, में का मतलब एक बहुत ही straight अपना ये eye का vision आप इस पे रखिए, आपना बिल्कुल मतलब इसको थोड़े देखिए आप, eyes की जो energy है, attraction वाली वो इस पानी में जानी चाहिए, इसको देखेंगे, अपनी wish आपने बोली इसमें, जॉब के लिए, मैं बहुत खुश हूँ, मेरी बहुत अच्छी जॉब लग गई है, मैं बहुत happily अपनी जॉब enjoy कर रहा हूँ, या कर रही हूँ, जो भी है, thank you, thank you, thank you universe, इस तरह से तीन बार आप अपने मन में भी बोल सकते हैं, directly पानी में भी बोल सकते हैं, बोल करके, थ सारा दिन कहीं office में हैं, तो सारा दिन इतना time कैसे लगाएंगे, simple है, बहुत जारा time consuming नहीं होता, आप एक bottle को सुबह सुबह कहीं शान्ती में खड़े होके, affirm करके उसको रख लीजिए, सारा दिन पी दीजिए, घर में तो जितनी बार भी पानी पीते हैं, पानी लीजिए, वो सारा दिन सिर्फ इतना बोल के पीजिए, कोई wish के regarding पानी में मत बोलिए, वो और जादा desperate कर देगा, इससे best है, सिर्फ अपने आपको calm down करने के लिए इतना बोलिए, I am happy, I am at peace, I am very positive, okay, and simple simple चीजे जो आपको शान्त करें, ठीक है, I am at peace, I am very happy, I am blessed, अपने आपको I am blessed कह कोड़िए, हमेशा बोलते रहिए, so this is something की पानी को use करके हम किस तरह से अपनी अपने wish manifest कर सकते हैं, बहुत easily, okay, and ये करते रहिए आप लोग, पानी जभी भी पीचिए, अगर कोई wish नहीं भी बोलनी है, तो at least इतना बोल के, I am healthy, I am very blessed, I am very happy, तीन लाइन तो मतलब आप लो कि हमेशा मुझे ये चीज अपने आपको बोलनी है, and yes, वैसे भी आप बोल सकते हैं, पानी में अफर्म करके बोलते हैं, तो उसकी energy level ही बहुत हाई हो जाती है, so this is something regarding this water, and how this water is going to heal you, as well as your relationship, और आप लोगों को अपने अपने wishes को manifest करने में किस तरह से ही help परेगा, so that's all guys, thank you so much, stay positive, stay safe, stay blessed.